सावधानी हटी दुरघटना घटी यह कहावत हमें याद दिलाती है कि सतर्कता ही सुरक्षा की कुंजी है और मौझूदा वक्त में यह कहावत बांगलादेश में यात्रा करने वाले हर व्यक्ती के लिए फिट बैट सकती है क्योंकि ब्रिटेन की सरकार ने बांगलादेश को लेकर एक नई यात्रा चेतावनी जारी कर दी है दरसल यूके सरकार ने अपने नागरिकों के लिए बांगलादेश को लेकर जारी किये गए ट्रेवल एडवाईजरी में साफ कहा है कि आतंग की हमले का खत्रा वहां बढ़ स में साफ लिखा गया कि बांगलादेश में आतंकी हमले की संभावना है या हमले भीड भारवाले स्थानों धर्मिक स्थलों और राजनितिक सभाव को निशाना बना सकते हैं खासकर उन लोगों को टार्गेट किया जा सकता है जिनकी जीवन शैली या विचारधारा कुछ कटर पंथियों को इसलाम के खिलाफ लगती हो FCDO ने विशेश रूप से चिटगाम हिल जैसिक शेतर में केवल आवश्यक यात्रा करने की सलाह दी है यह इलाका पहले से ही अशांत माना जाता है और यहां कई बार विद्रोही गतिविधियां और आतंकी घटनाएं दर्ज की गया सुरक्षाबल और पुलीस अकसर इन हमलों का निशाना बनते हैं बांगलादेशी प्रशासन ऐसे हमलों को रोकने के लिए सक्रिय है लेकिन खत्रा अभी भी बरकरार है ACD की एडवाईजरी में सपष्ट रूप से बताया गया है कि भीर भारवाले इलाकों धार्मिक स् प्रतिबंद लगाया जा सकता है आतंकवाद किसी भी देश की सुरक्षा और आर्थिक स्थिती पर बुरा प्रभाव डालता है बांगलादेश में इन खत्रों के बावजूद प्रशासन लगातार योजना बद्ध हमलों को रोकने की कोशिश कर रहा हालां की सतर्क्ता बरत ना हर नागरिक और यात्री की जिम्मेदारी है वैसे अगर आप बंगलादेश की यात्रा करने की योजना बना रहे हैं तो यात्रा करने से पहले स्थानिय हालात के बारे में जानकारी ले ले हमेशा आपातकाली नंबर और स्थानिय प्रशासन से संपर्क का साधन रखें क प्रप्रश के साथ यात्रा करें और भीर भार से बचे खेरातं की खत्रे को हलके में लेना खतरनाक हो सकता है आपका क्या कहना है जिस तरह से UK में बंगलादेश को लेकर एडवाईजरी जारी की गई है उसे लेकर कमेंट करकर जरूर बताएं ब्यूरू रिपोर्ट भारत तक क्या जाएं उसे दिस तरह से लेकर बंगलादेश भारत पारत तका ज़कब प्लादेश लेकर लेकर जाएं लेकर लेकर दोगवादेश और एकर रिझेजर नहीं आपका है जिसे जाएंगर प्लावदेश का है